प्यारे बच्चों नमस्कार। आज की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा आठ विषय सामाजिक विज्ञान पुस्तक इतिहास पाठ चार छत्रपति शिवाजी एवं पेशवा उड़ान कार्य पुस्तिका के कार्यपत्रक हल करेंगे। तो जो बच्चे चैनल पर नए हैं या जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब जरूर कर लें और अपने साथियों को शेयर भी कर दें। तो शुरू करते हैं आज की क्लास का कार्यपत्रक एक। क्या आप उन राजाओं के नाम बता सकते हैं जिन्होंने मुगलों के खिलाफ संघर्ष किया? तो प्यारे बच्चों, हेमचंद्र विक्रमादित्य, वीर शिवाजी, महाराणा प्रताप, रानी दुर्गावती, राणा सांगा आदि हैं। आगे उन शासकों के नाम बताओ जिन्होंने दक्षिण भारत में शासन किया। तो छत्रपति शिवाजी भोसले जी भी हैं, राजा चोल हैं और कृष्णदेव राय जी भी हैं। छत्रपति शिवाजी कौन थे? तो छत्रपति शिवाजी जिनका जन्म उन्नीस फरवरी उन्नीस सोलह सौ तीस ईस्वी को पूना के प्रसिद्ध शिवनेर किले में हुआ। भारत के महान राजा और रणनीतिकार थे जिन्होंने सोलह सौ चौहत्तर में पश्चिम में मराठा साम्राज्य की स्थापना की। इसके बाद में है शिवाजी के व्यक्तित्व पर उनकी माता जीजाबाई का प्रभाव स्पष्ट दिखाई देता है। वे कौन से गुण हैं जिन्हें तुम अपनाना चाहोगे? तो प्यारे बच्चों, उसकी जो माता जी है वो बहादुरी, दयालुता, बुद्धिमानी व नेतृत्व की भावना जो है वो गुण थे जिनको शिवाजी ने अपनाया और हम भी अपनाना चाहेंगे। अष्ट प्रधान परिषद क्या है, ये क्यों महत्वपूर्ण है? तो शिवाजी की आठ मंत्रियों की परिषद थी जिसे अष्ट प्रधान परिषद कहते हैं। शिवाजी इनसे सलाह लेकर ही राज्य के सारे काम किया करते थे, इसलिए ये महत्वपूर्ण थी। अपने सहपाठियों से छत्रपति शिवाजी की वीरता एवं बलिदान पर चर्चा करके उनके योगदान को लिखें। तो वीर शिवाजी की वीरता एवं बलिदान मराठा साम्राज्य के लिए काम आया था तथा उन्होंने मुगलों के साथ लोहा लेते हुए मराठा साम्राज्य को बचाए रखा। आगे है बहुविकल्पी प्रश्न, यानी चार उत्तर वाले प्रश्न हैं। उसमें क्या है, शिवाजी का किस मुगल शासक से सबसे लंबा संघर्ष चला? तो प्यारे बच्चों, औरंगजेब से चला था। ऑप्शन नंबर क्या इसका सही है। शिवाजी ने अपने राज्य की राजधानी किसे बनाया था? तो रायगढ़ को बनाया था। इसके बाद में है शिवाजी व जयसिंह के बीच कौन सी संधि हुई थी? तो पुरंदर संधि हुई थी। और पुरंदर संधि यही कब हुई थी प्यारे बच्चों? सोलह सौ पैंसठ के अंदर हुई थी। कब हुई थी? सोलह सौ पैंसठ में। आगे चलते हैं, निम्नलिखित में से बेमेल छांटिए। पेशवा जो होता है वो प्रधानमंत्री सही है। सुंगत ये विदेश मंत्री सही है। सर ए नौबत ये प्रमुख सेनापति होता है उस समय, ये सही है। अमात्य जो है धार्मिक मामले नहीं होता, ये गलत है। तो यहाँ पर हमने बेमेल को छांट दिया है। सही गलत बताइए। शिवाजी के गुरु समर्थ रामदास थे, सही है। शिवाजी ने जयसिंह को पत्र लिखकर औरंगजेब के विरुद्ध संघर्ष करने का आह्वान किया, बिल्कुल सही है। पेशवाओं के उत्थान का प्रमुख कारण औरंगजेब की नीतियां थी, सही है। बाजीराव प्रथम ने हिंदू बादशाही का आदर्श रखा, ये भी सही है।
नीचे दी घटनाओं को क्रमबद्ध दीजिए। तो शिवाजी राज्याभिषेक कब हुआ था? सोलह सौ चौहत्तर में। उस पानीपत की लड़ाई सत्रह सौ इकसठ यानी तीसरी लड़ाई की हम बात कर रहे हैं। तोरण दुर्ग जो है सोलह सौ छियालीस के अंदर, पोरबंदर संधि जो थी सोलह सौ पैंसठ में, मराठा मैग्ना कार्ट, मराठा मुगल संधि जिसके कहते हैं सत्रह सौ उन्नीस में हुई। तो जैसे मैंने इनको क्रम वाइज लिख रखा है, पहले सबसे पहले तोरण दुर्ग आएगा सोलह सौ छियालीस, उसके बाद में पुरंदर संधि आएगी, उसके बाद में शिवाजी राज्याभिषेक आएगा। तो ऐसे भी आप लिख लेना। कार्यपत्रक पाँच है, अपने साथियों से चर्चा करें और लिखें कि मराठों के उत्कर्ष के क्या कारण थे। तो प्यारे बच्चों, मराठों के उत्कर्ष या उत्थान का कारण शिवाजी जैसे योग्य, कूटनीतिज्ञ, कुशल सैनिक और महान योद्धा शिवाजी को माना जाता है। मराठों के उत्कर्ष के कारण है प्राकृतिक वातावरण है, महाराष्ट्र में धार्मिक जागृति आई, युद्ध कला और प्रशासन प्रशिक्षण था, साहित्य और भाषा का योगदान भी रहा, शिवाजी का व्यक्तित्व रहा खुद का, मुगलों की निर्बलता रही। तो प्यारे बच्चों, ये था अध्याय चार छत्रपति शिवाजी एवं पेशवा कक्षा आठ का आज जो हमने हल किया। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।